हो रही है, तो उसके बारे में जानना चाहेंगे।
कल रिव्यू पिटिशन हम हमें इतला मिली है आ, कल माननीय सुप्रीम कोर्ट से कि कल इस मामले को दोबारा शुरू किया जाएगा कोर्ट में। तो कल मैं आपकी चैनल की वसातत से पूरे जम्मू कश्मीर को, पूरे कश्मीर को ये बात कह दूं कि जो कल का मैटर है, ये बेसिकली आपके जो प्रिलिमिनरीज होती हैं, जितने लोगों ने ये ये पिटिशंस डाली हैं, इसमें चार सियासी जमातें हैं, ANC, सीपीएम, जेकेपीएम, पीडीपी और छः सात हैं जो इंडिविजुअल एप्लीकेंट्स हैं। ये उनकी वो देखा जाएगा कि सब ठीक ठाक है, कोई कमी पेशी है, क्या है, तो इसको सेटल डाउन करने का मैटर है कल प्रिलिमिनरीज का। और उसके बाद कोर्ट फिर डिसाइड करेगा इसको इसको हियर किस तरह करना है, वो डेट उस पर फिक्स करेगा। ये मुझे अपने लीगल टीम ने दिल्ली से बताया है आज। और वो उसमें ये भी देखा जाएगा कि ये चेम्बर्स में लेंगे या इसको ओपन कोर्ट में ये सुनेंगे। सो ये सब, ये फाइनल हेयरिंग नहीं है। अभी फाइनल हेयरिंग का डेट जब आएगा तो आपको इतला होगी, हम सब वहाँ वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े होंगे। एक ही बात ये है कि चूंकि इसमें बहुत से क्वेश्चंस अनआंसर्ड रहे हैं जो जजमेंट हुई है, और वो हमने नहीं कहा, सिर्फ हमारी सिर्फ पिटिशन नहीं कहती है, वो आपके जो हमारे लीगल एक्सपर्ट्स हैं, हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स हैं, फाली नरीमान जैसे लोग जो अब इस दुनिया में नहीं हैं, उन्होंने भी बाज़ाब्ता तौर पर ये कहा कि इसमें ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आंसर नहीं हुए हैं। इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका जिक्र, जिनके जिन पर कोई बातचीत इस बेंच ने नहीं की है। सो बहुत सी चीज़ों पर रिव्यू करना बहुत अशद ज़रूरी है। सो हमें उम्मीद है, क्योंकि हमारा जो मामला है, हमारा पूरा फेथ है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट पे कि वो जस्टिस देंगे इस मामले में। और साथ ही में ये भी है कि हमारे जो ग्राउंड्स हैं, हमारा जो केस है, <clears throat> बहुत ही फुल प्रूफ केस है। और जहां तक 370 का मामला है, ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, इसको हटाना नामुमकिन है। सो और अब देखा जाएगा कल क्या कैसा रहेगा, उसके बाद कब इसका डेट फिक्स होगा। और हम उम्मीद रखते हैं कि जस्टिस दिया जाएगा जम्मू कश्मीर और लद्दाख के अवाम को। और जहां तक अगर आप लीगल इशू को एक तरफ से रखें, जहां तक पॉलिटिकल मैटर है, जहां तक लोगों का मानना है, क्योंकि अवाम ही ताकत का सरचश्मा है, उन्होंने आपको ऑलरेडी फैसला दे दिया कि जिस बीजेपी ने यहाँ पर ये मामला 2019 में 5 अगस्त को किया, एब्रोगेशन जो उनने की 370 की और 35 ए की, वो यहाँ के लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया है। और उतना गम गुस्सा है इस पर कि आज बीजेपी ने यहाँ के जो पार्लियामेंट के इलेक्शंस थे उसमें उन्होंने हिम्मत नहीं की कि अपने तीन कैंडिडेट्स मैदान में लाएं, क्योंकि उनको ये मालूम है कि उनकी तीनों की जमानतें जब्त हो जाएंगी। यहाँ के लोगों ने ऑलरेडी फैसला दिया है और मैं उम्मीद रखता हूँ कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ का भी नोटिस लेगा कि जिस चीज़ को हमारे बीजेपी के साथी पूरे हिंदुस्तान में डंडूरा पीट रहे हैं कि 370, 370 हमने ये कर दिया, दफना दिया, वो कर दिया। जनाब, वो कहीं दफन नहीं हुआ है, वो बाज़ाब्ता तौर जिंदा है, जिस तरह पहले जिंदा था आज भी जिंदा है। उसको दफनाना पॉसिबल नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनली पॉसिबल नहीं है। It is not possible to do that. यही वह हम लड़ाई वहां पे लड़ रहे हैं और हम अपने संविधान के तहत, कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे के तहत ये लड़ रहे हैं। और उसमें आज आपको ये यहाँ से आप हमारे हम, हम जम्मू कश्मीर के अवाम ने, कश्मीर के लोगों ने आपको यहाँ से इलेक्शन के बटन दबाने के पहले आपको यहाँ से उनने रुखसत कर दिया है।